नमस्कार, मैं doctor Varun Sharma, consultant urologist, kidney transplant surgeon, NHMMI hospital Raipur. हम आज बात करेंगे Cystoscopy के बारे में। आपने बहुत बार देखा होगा, पेशाब संबंधी कोई भी तकलीफ होती है, आप चिकित्सक को, यूरोलॉजिस्ट को मिलते हैं, आपको Cystoscopy का विकल्प बताया जाता है। Cystoscopy क्या है? देखिए, Cystoscopy एक इस मौके पे मैं एक चीज़ आपको बहुत साफ तौर पे बताना चाहूँगा। Cystoscopy एक डायग्नोसिस यानी एक बीमारी का कारण ढूंढने के लिए एक एक आर्मामेंटेरियम है, एक पद्धति है, यह इलाज नहीं है। कई बार ये लोगों को इस तरीके से लगता है कि Cystoscopy मतलब इलाज है। जी नहीं, Cystoscopy एक तरीके से डायग्नोसिस बनाने के लिए जो बाकी हम इन्वेस्टिगेशंस कराते हैं उसी का पार्ट है। Cystoscopy होती कैसे? जैसा कि नाम बताता है, सिस्टो यानी पेशाब की थैली से संबंधित, स्कोपी यानी एंडोस्कोप या दूरबीन द्वारा उसको देखना। कई बार होता है पेशाब की तकलीफ होती है, पेशाब की तकलीफ में दवाई से आराम नहीं आ रहा होता है, और अन्य पद्धतियां जैसे अगर आपको किडनी या उसके जो पाइप आती है यूरेटर, उनको देखना है, या और कई जांचें करनी है, पेशाब की थैली से अगर कोई बायोप्सी लेनी है, उन सब पद्धतियों के साथ में Cystoscopy उसका बेसिक जो टूल है वो है। Cystoscopy में दोनों तरीके से हो सकता है। देखिए, लोकल एनेस्थीसिया में कर सकते हैं जहाँ पे आपको बेहोश ना किया जाए, जिसको हम ऑफिस प्रोसीजर बोलते हैं, और दूसरा अंडर एनेस्थीसिया किया जा सकता है। दोनों के ही इंडिकेशन अलग अलग हैं। कई बार ऑफिस बेस पे जो फ्लेक्सिबल सिस्टोस्कोप आता है, जो बहुत ही मुलायम रहता है तथा जिससे तकलीफ कम होती है, उसमें ऑफिस या ओपीडी बेसिस पे Cystoscopy की जा सकती है, ये देखने के लिए कि पेशाब का जो मार्ग है वो क्यों अवरुद्ध हो रहा है, अथवा पेशाब की थैली के अंदर कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिसके लिए आगे इलाज की ज़रूरत है। दूसरा होता है अंडर एनेस्थीसिया। कई बार Cystoscopy की ज़रूरत हमको अंडर एनेस्थीसिया करने की ज़रूरत होती है। कई ऐसी बीमारियां हैं जिसके अंदर हमको अंडर एनेस्थीसिया bladder को भर के देखना पड़ता है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, उसके अंदर और कोई संक्रमण तो नहीं हो रहा है, अगर संक्रमण बार बार हो रहा है उसका कोई कारण तो नहीं है, पेशाब की थैली के अंदर जो ऊपर से पेशाब की नली यानी यूरेटर आके खुलती हैं उस जगह पे कोई तकलीफ तो नहीं है। कई बीमारियां ऐसी होती हैं जिसके बारे में Cystoscopy से हमें पता चलता है और अकॉर्डिंगली उसका आगे ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो Cystoscopy से घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके यूरोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं कि एक डायग्नोसिस बनाने के लिए काफ़ी सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए Cystoscopy की ज़रूरत है, तो आप नहीं घबराएं। अकॉर्डिंगली लोकल एनेस्थीसिया में करना है या आपको एनेस्थीसिया देके करना है, वो आपके चिकित्सक आपको बताएंगे, परंतु इससे डरे नहीं। हो सकता है Cystoscopy कराने से आ, हमको आपका डायग्नोसिस पता लगे और उस तरीके से आपको हम उस आपकी तकलीफ का निदान कर पाएँ। धन्यवाद।